हेलो गाइस, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे फिर से स्वागत है। तो देखिए, जैसे जैसे सारी IT companies के नतीजे अभी आ चुके हैं, एच सी एल टेक की बात करते हैं या माइंडट्री की बात करते हैं, तो जो उनके नतीजे हैं काफ़ी दमदार भी रहे हैं। और अगर हम Wipro की बात करते हैं तो देखिए Wipro के जो रिजल्ट्स हैं वो कैसे रहे हैं, तो ये सारा कुछ हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। साथ में इसका एक कंप्लीट एनालिसिस भी करेंगे कि इस शेयर में अब नेक्स्ट मूव क्या रहने वाली है। अगर आप इन्वेस्टर हैं तो आपको क्या करना चाहिए और अगर आप मान के चलो ट्रेडर हैं तो आपको कैसे क्या रणनीति बनानी चाहिए। तो और हम थोड़ा सा डीपली भी रिजल्ट्स को देखेंगे कि रिजल्ट्स का जो इम्पैक्ट है वो क्या रहा है शेयर के ऊपर, और सारा कुछ जो भी है रिजल्ट्स के बारे में और कंपनी की जो ग्रोथ है उसके बारे में, कंपनी की जो परफॉर्मेंस है उसके बारे में सारा कुछ हम डिस्कस करने वाले हैं। तो इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और आप हमारे चैनल से भी जुड़ सकते हैं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, जैसे आपको स्क्रीन पर दिख पा रहा है तो जो Wipro का जो क्वार्टर टू का रिजल्ट है वो लगभग 9.6% से गिरा है, वहीं दो सौ, दो हज़ार नौ सौ तीस करोड़ रुपए के आसपास डाउन रहा। और अगर हम देखिए IT firm में रिवेन्यू की बात करते हैं इसमें, तो जो रिवेन्यू, रिवेन्यू के अंदर ग्रोथ देखी गई है क्वार्टर थ्री के अंदर दो से चार परसेंट के आसपास जो है इस क्वार्टर के अंदर ग्रोथ है, यानी कि जो ग्रोथ है वो इंक्रीज हुई है, लेकिन जो रिवेन्यू, जो टोटल प्रॉफिट है, मार्जिन है, प्रॉफिट मार्जिन है, वो थोड़े से गिरे। देखिए, अगर हम इस कंपनी की बात करते हैं तो ये इंडिया की थर्ड लार्जेस्ट कंपनी IT की, जिसका मार्केट कैपिटलाइजेशन बहुत ज़्यादा है। इसने इसका जो प्रॉफिट है, देखिए जो नेट कंसोलिडेटेड प्रॉफिट है वो 2930 करोड़ रुपीज़ के आसपास रहा, जो सितंबर ये जो एंड हुआ है क्वार्टर। और अगर हम देखिए जो इसके अंदर पूरी ग्रोथ की बात करते हैं तो 9.6% के आसपास ये डाउन रहा है। और जो डाउन है वो जो डाउन रहने की जो वजह है वो ये कि जो इन्होंने कैपको का एक्विजिशन किया था उसके अंदर एक कुछ खास इन्होंने ग्रोथ नहीं देखी। तो कैपको का जब एक्विजिशन किया था तो उसमें जब निगेटिविटी आई तो उन उसकी वजह से जो नेट कंसोलिडेटेड प्रॉफिट है वहाँ तो ठीक ठाक रहा, लेकिन जो कंपनी का खुद का मार्जिन हैं वो थोड़े घट गए। अगर हम यहाँ देखिए ग्रोस रिवेन्यू देखते हैं तो जो ग्रोस रिवेन्यू है कंपनी का 7.8% से बढ़ा है सिक्वेंशियली, जो कि लगभग 19,707 करोड़ रुपीस के आसपास रहा है, और 30% ईयर ऑन ईयर इसके अंदर भी ग्रोथ देखी गई है। तो देखिए कंपनी के अंदर इस तरह से ओवरऑल एक अच्छी परफॉर्मेंस भी है, लेकिन इस क्वार्टर में थोड़ा सा निगेटिविटी आई है तो इसको एक हम ज़्यादा निगेटिविटी नहीं लेकर के चल सकते हैं। देखिए अगर हम क्वार्टर ऑन क्वार्टर की बात करते हैं तो लगभग 6.9% से थोड़ा सा इंक्रीज हुआ है। अगर हम ईयर ऑन ईयर की ग्रोथ देखते हैं वो 29% से ग्रो की है। तो और ईयर ऑन ईयर बेसिस के ऊपर अगर हम देखते हैं तो कंपनी के अंदर काफ़ी अच्छी ग्रोथ है। और अगर हम देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन को भी देखते हैं तो उसके अंदर भी शेयर, उसमें भी शेयर के अंदर किसी तरह की कोई खास गिरावट नहीं देखने को मिली। और देखिए इन रिजल्ट्स के अनाउंस होने के बाद जो कमेंट्री आई है मैनेजमेंट की तरफ से वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग कमेंट्री भी आई है निकल करके। साथ ही मैनेजमेंट ने ये भी कहा है कि जो कंपनी की ग्रोथ है कंटिन्यू इसी हिसाब से रहेगी, आगे भी इसी तरह से कंपनी ग्रो करती रहेगी। अगर हम इसके स्टॉक प्राइस की बात करते हैं तो देखिए 59 परसेंट फाइनेंशियल ईयर 2020 में इस शेयर ने रिटर्न दिए हैं अभी तक। और अगर हम जुलाई से अब तक की बात करते हैं तो जुलाई से अब तक लगभग लगभग 21 परसेंट के आसपास शेयर मूव कर चुका है। और अगर आज मतलब आज की यानी कि लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं तो वहाँ भी शेयर के अंदर एक पॉजिटिव मूवमेंट देखा गया है और शेयर बिल्कुल पॉजिटिव था। इस जि, जिस हिसाब से खबर आई है उस हिसाब से शेयर में किसी तरह की कोई गिरावट नहीं थी। अगर हम इसके देखिए लास्ट ट्रेडिंग सेशन की बात करते हैं तो जो इसका हाई बना था वो सात सौ उनतालीस रुपये के आसपास, जो लो था छः सौ पचानवे के आसपास, शेयर छत्तीस रुपये अप था, साढ़े पाँच परसेंट के आसपास ऊपर था। और अगर हम देखिए इसके <clears throat> सिक्स मंथ के रिटर्न की बात करते हैं तो सिक्स मंथ में शेयर ने इक्यावन परसेंट के बहुत ही शानदार रिटर्न दिए। वहीं शेयर भी लगभग 240 पॉइंट्स के आसपास मूव किया है। और अगर हम इसके वन ईयर के रिटर्न की बात करते हैं तो वन ईयर में 108 परसेंट के बहुत ही भयंकर रिटर्न दिए हैं शेयर ने। वहीं शेयर शेयर भी लगभग 370 पॉइंट्स के आसपास मूव किया है। तो देखिए ये जो ग्रोथ है कंपनी की, कंपनी की ग्रोथ इससे दिखती है शेयर के अंदर जो मूवमेंट है कितनी है। ये शेयर एक साल के अंदर साढ़े तीन सौ के आसपास से लगभग लगभग साढ़े सात सौ आठ सौ रुपये के आसपास अभी आ चुका है। और जिस हिसाब से कंपनी के अंदर ईयर ऑन ईयर ग्रोथ है तो उस हिसाब से शेयर भी आगे इसी तरह से मूव करता रहेगा। अगर देखिए हम इसमें एंट्री लेवल्स की बात करते हैं तो फिलहाल अभी ये शेयर 30-40 पॉइंट मूव कर चुका है। एक एग्जैक्ट सा लेवल अगर आपको लेना है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में लिखिए, हम आपको एक एग्जैक्ट और बढ़िया सा लेवल इसका बताएंगे जहाँ पे आपको ये बाय करना है और जहाँ पे आपको ये सेल करना है, और इसमें आप अच्छा खासा मुनाफा या प्रॉफिट भी कमा पाएंगे। और अगर आपका लॉन्ग टर्म का नज़रिया है और आपने ये शेयर लिया हुआ है तो आप बिल्कुल इसके अंदर बने रह सकते हैं। और अगर आप ट्रेडर हैं तो आप हमें कमेंट कीजिए, हम आपको एक अच्छा सा लेवल बताएंगे जहां पे आपको ये शेयर बाय करना है। ये वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं, और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो देखने के लिए और हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।